Hello guys, welcome to my channel. तो कल की क्लास में हमने euler's function देखा था, हमने उसके उसके कुछ results देखे थे और हमने एग्जाम्पल्स भी करे थे, ठीक है। सो आज हम कुछ results और करेंगे, ठीक है। सो देखते हैं रिजल्ट से euler's phi function, ठीक है। सो आपको याद होगा हमने कल कौन कौन से results पढ़े थे। पहला पढ़ा था हमने, अगर हमें फाई ऑफ पी निकालना हो तो कैसे करेंगे, या अगर phi of p power n, कोई प्राइम की पावर एन दे रखा हो तो हम कैसे निकालेंगे, या मैंने आपको बताया था कि अगर phi of m into n हो तो क्या होता है, फाई ऑफ एम हो जाएगा इंटू फाई ऑफ एन हो जाएगा, दोनों अलग अलग हो जाते हैं जहाँ पे एम और एन क्या है, प्राइम है, ठीक है। सपोज कर लो, सपोज कर लो कि आपको कोई ऐसा आपको एन की वैल्यू दे दे जिसमें वो तीनों वर्क नहीं कर रहे हैं, आपको आपको वो हर किसी के लिए वो ट्रू थोड़ी है, आप हर किसी के लिए वो वाले results तो यूज नहीं कर सकते हैं। तो इसका क्या है, एक फॉर्मूला और है। तो क्या करना है, सपोज करो, जैसे सपोज करो आपको एन की वैल्यू क्या दे रखी है, आपको एन की वैल्यू दी हुई है थर्टी, आपको क्या निकालना है, आपको फाई ऑफ थर्टी निकालना है। तो आप कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, देखो क्या करना है आपको। सबसे पहले आपका टास्क क्या है, सबसे पहले आपका टास्क है आपको इस n को, आपको इस n को किस में चेंज करना है, आपको इस n को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज करना है। आपको n को, आपको चेंज करना है n को इन प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स। आपको इस n को किस में चेंज करना है, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स में। जैसे सपोज करो आपको n, आपको n क्या गिवन है, थर्टी गिवन है, n आपको गिवन है थर्टी, तो आप इसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में कैसे लिख सकते हो। देखो आपको पता है थ्री इंटू टेन क्या होता है, थर्टी, लेकिन अब ये टेन तो प्रोडक्ट ऑफ, ये थर्ड टेन तो प्राइम है नहीं, आप इसको कैसे और लिखोगे, three into two into five, so that means two into three into five, two three six, six five ज़ा थर्टी। सो ये जो थर्टी है वो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज हो गया, ये जो थर्टी है वो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज हो गया। तो आपका सबसे पहले आपका टास्क क्या होगा, आपको कोई भी n की वैल्यू दे रखी हो, आपको इसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर लेना है। सो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है कि अगर आपको मान लो अब n को आपने प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में लिख लिया, that means n is equals to p power a, q power r और सॉरी q power b और r power c। आपने इस n को क्या कर लिया, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में लिख लिया है। सो फॉर्मूला फाई एन का फॉर्मूला क्या बनेगा, सो फाई एन किसके इक्वल होगा, फाई एन इक्वल होगा n into one minus one by p One minus one by Q और one minus one by R. आपको देखो, आपको पावर से यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, आपको यहाँ पे पावर से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ जो यहाँ पे p गिवन है वो क्या होगा, one minus one by P हो जाएगा, one minus one by Q हो जाएगा और one minus one by R हो जाएगा। ठीक है, सो ये है आपका फॉर्मूला फाई एन का। अगर आपको कोई भी एन दे रखा हो आपको फाई एन निकालना है। सो यहाँ से फाई ऑफ थर्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाई ऑफ थर्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो एन क्या है, थर्टी है, into one minus one by P, P यहाँ पे क्या है, टू है, one minus one by Q, Q क्या है यहाँ पे, थ्री है, into one minus one by R, R यहाँ पे क्या है, फाइव है। सो कैसे हो जाएगा, thirty into one by two, two by three into four by five. So काटो अब, थ्री टेन जा, फाइव टू जा, टू से टू कैंसिल, सो आंसर कितना आ गया, एट आ गया। So that means phi of thirty कितना निकल गया, एट निकल गया। और आपको पता है इस एट का क्या मतलब है, इस एट का क्या मतलब है, इस एट का मतलब है कि ना इस थर्टी से पहले, इस थर्टी से कम में, less less than thirty, that means thirty से लेस देन में इतने आठ ऐसे पॉजिटिव इंटीजर्स आ रहे हैं, आठ ऐसे पॉजिटिव, पॉजिटिव इंटीजर आ रहे हैं जो क्या है, लेस देन है थर्टी से, और क्या है उनका जो जीसीडी है, जो उनका जीसीडी है थर्टी के साथ में वो क्या है, वन है, वो क्या है, वन है। दैट मीन्स वो क्या है थर्टी के साथ में क्रोको प्राइम है। सो ऐसे कितने नंबर्स हैं, आठ नंबर है। That means five of eight, five of thirty क्या निकल के आ गया, फाइव ऑफ थर्टी आ गया एट। ठीक है, सो अगर आप मैं आपसे पूछूं एक और क्वेश्चन, जैसे हम सपोज करो लेते हैं, ठीक है, सो अब हम क्या करते हैं, हम ना पांच छह क्वेश्चन करते हैं इसके बेसिस पे। सो आपको क्या, ठीक है, सो आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। जैसे सपोज करो मैंने ले लिया एन फाइव ले लिया, सो अब मैं आपसे पूछ रही हूँ फाइव ऑफ फाइव कितना होगा। आप क्या करो, वीडियो को पॉज करो और सोचो क्या होगा फाइव ऑफ फाइव। देखो मैंने आपको कल बताया था, जब भी, भी आपके पास p क्या हो, यहाँ पे फाइव पी का मैंने आपको एक रिजल्ट बताया था, फाइव पी किसके इक्वल होता है, p माइनस वन के, p माइनस वन के। सो यहाँ पे हमें पता है फाइव क्या है, एक प्राइम नंबर है। So that means five of five कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ठीक है, अब मैं आपसे पूछूं, मैं आपसे पूछूं अगर मान लो फाइव ऑफ टेन कितना होगा, आप मुझे बताओ कितना होगा, फाइव ऑफ टेन बताओ क्या होगा। तो आपका सबसे पहले आपका टास्क क्या है, आपका टास्क है आपको इस टेन को ना प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज करना है। सो क्या होगा, two into five आपने प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में आपने चेंज कर दिया इस टेन को, सो आप फॉर्मूला लगा लो। सो फाइव ऑफ टेन कितना हो जाएगा, ten into one minus one by two into one minus one by five. So ten into one by two into four by five. So two five ज़ा फाइव से फाइव कैंसिल, आंसर कितना आ गया, फोर आ गया। आंसर कितना आ गया, फोर आ गया। अब मैं आपसे पूछूं फाइव ऑफ हंड्रेड कितना होगा, मैं आपसे पूछूं फाइव ऑफ हंड्रेड कितना होगा, तो पहले आपको क्या करना है, आपको हंड्रेड को, हंड्रेड को आपको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज करना है। सो कैसे करोगे, हंड्रेड को कैसे लिख सकते हो, ट्वेंटी फाइव इंटू फोर होता है, लेकिन आपको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज करना है। So that means five into five into two into two, so that means two power two into five power two. देखो टू टू ज़ा फोर और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। सो ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज हो गया, बिल्कुल हो गया। सो फॉर्मूला लगाओ आप, सो फाइव ऑफ हंड्रेड कितना हो जाएगा, hundred into one minus one by two into one minus one by five. So क्या हो गया, hundred into one by two into four by five. So two fifty जा फाइव टेन जा, सो आंसर कितना आ गया, फोर्टी आ गया। तो फाइव ऑफ हंड्रेड कितना आ गया, फोर्टी आ गया। देखो इससे ना आपको कुछ चीज पता चल रही है, आप देखो मैं आपको यहाँ रब करती हूँ, बताती हूँ। जैसे देखो फाइव ऑफ आपका टेन कितने, कितना निकला, फाइव ऑफ टेन कितना निकला, फाइव ऑफ टेन पता है हमें फोर आया। फाइव ऑफ हंड्रेड कितना आया, फाइव ऑफ हंड्रेड आया आपके पास फोर्टी। सो देखो ये हो क्या रहा है, जब मैंने आपसे पूछा टेन तो क्या आंसर आया फोर, जब मैंने आपसे पूछा फाइव ऑफ हंड्रेड तो आंसर क्या आया, फोर्टी आया। दैट मीन्स अगर यहाँ पे दो जीरो हैं तो यहाँ पे कितनी जीरो आ रही है, एक कम आ रही है। यहाँ पे एक जीरो थी तो यहाँ पे एक भी नहीं है। तो अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं कि फाइव ऑफ थाउजेंड कितना हो जाएगा, फाइव ऑफ थाउजेंड कितना हो जाएगा, दैट मीन्स यहाँ पे तीन जीरो है तो उस साइड कितनी जीरो आ जाएंगी, दो जीरो आ जाएंगी। दैट मीन्स आंसर क्या होगा, फोर हंड्रेड होगा। मैं आपसे पूछूं फाइव ऑफ टेन थाउजेंड कितना होगा, दैट मीन्स फोर जीरो आएंगी तो यहां कितनी जीरो आ जाएंगी, एक कम, दैट मीन्स फोर थाउजेंड आंसर हो जाएगा। आया समझ? तो इससे क्या है, एक रिजल्ट बन रहा है, इससे एक रिजल्ट बन रहा है। रिजल्ट क्या है, five of ten power n Phi of ten power n कितना हो जाएगा, four into ten raise to power n minus one, four into ten raise to power n minus one. जब आप एन को यहाँ पे क्या रखोगे, वन रखोगे, तो यहाँ पे सिर्फ आंसर क्या आ जाएगा, फोर। जब आप यहाँ पे एन को कितना रखोगे, टू रखोगे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर्टी आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये रिजल्ट आप याद रखिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इस रिजल्ट को याद रखिएगा। ठीक है, सो अब दो रिजल्ट्स और हैं। ठीक है, इसको मैं रब कर देती हूँ। सो देखो रिजल्ट क्या है, एक रिजल्ट है, रिजल्ट है कि ना फाई ऑफ एन होता है ना, फाई ऑफ एन की जो भी वैल्यू होती है, फाई ऑफ एन हमेशा क्या होता है, phi of n is even for n is greater than two. ये रिजल्ट है, ये रिजल्ट है कि जो फाई एन होगा वो हमेशा क्या होगा, एक इवन नंबर आएगा जब भी एन क्या होगा, ग्रेटर देन टू होगा। देखो हमने यहाँ पे ग्रेटर देन टू क्यों लिया, हमने ग्रेटर देन टू इसलिए लिया क्योंकि फाई ऑफ वन भी क्या होता है वन, और फाई ऑफ टू क्या होता है वन, ये दोनों वन है, तो इसको इसलिए हम अलग, इसलिए हम लेकर नहीं चलते, हम यहाँ पे क्या करते हैं एन ग्रेटर देन टू लेकर चलते हैं। ठीक है, सो हमें प्रूव करना है कि आपकी जब भी मैं एन क्या लूंगी, दो से बड़ा लूंगी, मैं एन जब भी दो से बड़ा लूंगी, सो फाई एन हमेशा क्या आएगा, इवन आएगा, फाई एन हमेशा क्या आएगा, इवन आएगा। सो देखते हैं कैसे होगा। सो देखो लेट कर लो, देखो इसमें ना मैं दो केसेस बना लेती हूँ, इसमें मैं क्या कर रही हूँ, मैं इसके अंदर दो केसेस बना लेती हूँ। सो पहला मैंने क्या लिया, मैंने केस ले लिया जब n क्या हो, लेट n is odd. मैंने क्या ले लिया, मैंने ले लिया कि n क्या है, एक ऑड नंबर है। ठीक है, मैंने n क्या लिया, ऑड नंबर ले लिया। सो अगर मेरा n क्या है, ऑड नंबर है, n मेरा क्या है, ऑड नंबर है, और मैंने आपको क्या कहा, जब भी आपको फाई एन कैलकुलेट करना हो, सो आपका पहला टास्क क्या होता है, आपको n को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में क्या करना होता है, चेंज करना होता है। किस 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 में करना होता है, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में आपको चेंज करना होता है। सो n को मैं क्या करूंगी, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर दूंगी। मान लो n क्या, मैंने इसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में मान लो चेंज कर दिया, ये आ रहा है, ये आ रहा है प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में करके। अब मैंने आपको क्या बोला, मैंने बोला n क्या है, ऑड है। मैंने क्या बोला, n क्या है, ऑड है। और इसका फॉर्मूला देखो क्या होता है, मैंने फाई ऑफ एन, मैं इसको फाई ऑफ एन क्या हो जाएगा, फाई ऑफ एन होगा n into one minus one by p into one minus one by q into one minus one by r, यही होगा। मैं क्या करती हूँ, इसको ना यहां पे ले जा, ले जाती हूं, मैं इसको यहां ले गई, ठीक है, अब देखो n की वैल्यू क्या है, n की ये वैल्यू है, मैं इसको ऊपर यहाँ पे लिख दिया, मैंने n की वैल्यू पुट कर दी। और नीचे क्या था, नीचे था p, q और r। अब देखो जब भी ये वाले p ऊपर जाएगा, ये वाला q ऊपर जाएगा और ये वाला r ऊपर जाएगा, सो आंसर क्या हो जाएगा, p raise to power a minus one, q raise to power b minus one और r raise to power c minus one into p minus one, q minus one और r minus one. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो फाई एन को, देखो बिल्कुल लिख सकते हो, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। ठीक है, सो अब देखो मैंने यहाँ पे क्या लिया, मैंने लिया n क्या है, एक ऑड नंबर है, और मैंने n को क्या किया, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर दिया। मैंने n को क्या किया, प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर दिया। आपको पता है जो प्राइम नंबर होते हैं उसके अंदर सिर्फ एक ही ऐसा नंबर होता है जो क्या होता है, इवन होता है। ऐसा कौन सा नंबर है, ऐसा कौन सा प्राइम नंबर है जो क्या होता है, इवन होता है। हमें पता है सिर्फ टू ही एक ऐसा नंबर है, ऐसा नंबर है जो क्या है, इवन है और वो प्राइम है। ठीक है ना, एक ऐसा कौन सा प्राइम नंबर है जो इवन है, वो क्या है, सिर्फ एक टू ही है। सो, अगर मैंने क्या लिया, मैंने n को ले लिया ऑड, मैंने n ले लिया ऑड, मान लो मैं n ले लेती हूँ 53, या मैंने मान लो चलो छोटा ले लेती हूँ, मान लो मैंने n ले लिया 27, मैंने n ले लिया 27, तो मैं क्या कर रही हूँ, इसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर लेती हूँ। तो कैसे लिख सकती हूँ मैं इसको, थ्री पावर थ्री, n को क्या लिख सकती हूँ, या मैं और भी छोटा ले लेती हूँ, चलो ऐसे कर लो, मैं n को 15 ले लेती हूँ। सो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में, थ्री इंटू फाइव, मैं n को ऐसे ही लिखूंगी ना, थ्री इंटू फाइव। तो आपको पता है अगर n क्या है, एक ऑड नंबर है, अगर आपको पता है n क्या है, एक ऑड नंबर है, तो टू कभी भी उसको डिवाइड नहीं कर सकता, टू कभी भी उसका फैक्टर तो कभी होगा ही नहीं, टू कभी भी उसका फैक्टर नहीं होगा। और हमें पता है, मैंने अभी आपको क्या बोला, ये क्या है बेसिकली, ये प्रोडक्ट ऑफ प्राइम है। ये क्या है, ये प्रोडक्ट ऑफ प्राइम है। अगर p और अगर n हमारा क्या है, एक ऑड नंबर है, अगर n हमारा क्या है, एक ऑड नंबर है, तो टू तो यहाँ पे कभी हो ही नहीं सकता, यहाँ पे टू तो कभी हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता ना, क्योंकि हमारा, हम n क्या है, ऑड नंबर है, और उस n का ऑड नंबर का कभी भी टू क्या होगा, फैक्टर नहीं होगा। सो यहाँ ना तो p कभी टू हो सकता है, ना q होगा, ना r, कोई भी टू कभी नहीं हो सकता, नहीं होगा। सो अब देखो अगर ये सारे मतलब क्या होंगे, सारे टू से जो प्राइम और है वो होंगे, दैट मीन्स ये सारे के सारे ऑड नंबर होंगे, पी क्यू आर जितने भी आप लोगे, ये टू कभी भी नहीं हो सकता। सो यहाँ पे क्या है, यहाँ है P minus one, Q minus one, R minus one. हमें पता है पी एक ऑड नंबर होगा, क्यू भी एक ऑड नंबर होगा, आर भी एक ऑड नंबर होगा। और अगर मैं ऑड को हमेशा वन से माइनस करती हूँ, आंसर हमेशा क्या आएगा, एक इवन नंबर ही तो आएगा। आंसर हमेशा क्या आएगा, एक इवन नंबर आएगा। सो ये भी एक इवन नंबर, ये भी एक इवन नंबर, ये भी एक इवन नंबर, दैट मीन्स इनका प्रोडक्ट भी क्या होगा, इवन होगा। दैट मीन्स फाई एन हमेशा क्या होगा, इवन होगा। फाई एन हमेशा क्या होगा, इवन होगा। सो दैट मीन्स एन जब भी भी ऑड है, एन अगर ऑड नंबर है, सो फाई एन हमेशा क्या आएगा, एक इवन नंबर आएगा। फाई एन हमेशा क्या आएगा, एक इवन नंबर आएगा। ठीक है, ये आपको समझ आ गया होगा आई गेस। अगर आपको नहीं आया आप वीडियो को दोबारा से देखिए, आप दो या तीन बार देखिए, आपको जरूर समझ आ जाएगा। ठीक है, सो अभी तो था देखो एन ऑड, अब हम लेते हैं कि अगर जब एन इवन होगा तो क्या होगा। मैं लेती हूँ अब जब एन क्या है, इवन है। सो मैं इसको रब कर देती हूँ। ठीक है, सो अब मैंने ले लिया एन क्या है, जब इवन है, let n is even. N क्या है, एक इवन नंबर है। सो एन किस फॉर्म में होगा, एन टू के टाइप में होगा, एन टू के टाइप में होगा, एन क्या होगा, टू इंटू के टाइप में होगा। सो मैं लेट कर लेती हूँ, मैं अभी इसके अंदर भी मैं दो केसेस बना के चल रही हूँ, जब के क्या हो, ऑड हो, और जब के क्या हो, इवन हो। ये दो केसेस मैं लेकर चल रही हूँ। ठीक है, तो पहले हम लेते हैं जब के क्या हो, एक ऑड नंबर हो। लेट के क्या है, ऑड है। के अगर ऑड है तो जब देखो n is equals to two into k है, यहां पे k क्या हो गया, k हमेशा एक ऑड नंबर है, मैंने यहां लेके चल रही हूँ k क्या है, ऑड है। सो, यहां पे क्या है, टू है, यहां इंटू में क्या है, ये एक इवन नंबर है, ये एक ऑड नंबर है। हमें पता है टू के साथ में आप कोई भी यहाँ पे ऑड नंबर ले लो, आप टू के साथ में कोई भी नंबर लिख लो, आप यहाँ टू इंटू सेवन लिख लो, टू इंटू नाइन, कुछ भी लिख लो, कुछ भी लिख लो, उनका जीसीडी दोनों का, इस टू का और इस के का जीसीडी हमेशा क्या होगा, हमेशा वन ही तो होगा। इस टू और के का जीसीडी हमेशा क्या होगा, वन होगा। सो हमने कल एक रिजल्ट पढ़ा था कि phi of M into N किसके इक्वल होता है, phi m into phi n के, जहां पे m और n क्या है, m और n का जीसीडी क्या है, वन होना चाहिए। हमें पता है इस टू और k का जीसीडी हमेशा क्या होगा, वन होगा। तो मैं इसको अलग अलग लिख सकती हूँ, two into k is equals to phi two into phi k लिख सकती हूँ। हमें पता है फाइव टू कितना होता है, वन होता है, और ये क्या है, फाइव ऑफ के। हमें पता है के क्या है, एक ऑड नंबर है। सो फाइव इंटू में फाइव ऑफ ऑड नंबर, मैंने अभी आपको रिजल्ट बताया, जब भी के क्या, जब भी एन क्या हो, एक ऑड नंबर हो, सो आंसर क्या आएगा, हमेशा इवन नंबर आएगा। सो ये तो ऑड है के, सो दैट मीन्स आंसर क्या आएगा, एक इवन ही आएगा। सो दैट मीन्स जब भी अब के जब भी ऑड होगा, सो आंसर क्या हो जाएगा, इवन ही आएगा। जब भी के क्या होगा, ऑड होगा, आंसर क्या आएगा, इवन आएगा। अब लास्ट हमारा काम क्या रह गया, हमें k is equals to even के लिए अप्रूव करना है। जब k हमारा इवन होगा तो क्या ये ट्रू हो रहा है या नहीं हो रहा, अब हमें ये देखना है। सो देखते हैं कैसे होगा। सो देखिए इसको मैं रब कर देती हूँ। So let let k is even. अब मैंने क्या ले लिया, मैंने k ले लिया, k क्या है मेरा इवन है। So n is equals to two के टाइप में है, जहां पे मैंने ये k क्या ले लिया, अगेन इवन नंबर ले लिया। अगेन मैंने क्या ले लिया, एक इवन नंबर ले लिया। सो अब देखो तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, n is equals to two into k one, two into two k one लिख सकती हूँ, क्योंकि ये भी, क्योंकि ये क्या है, k एक इवन नंबर है, ये एक इवन नंबर है। आप एक चीज ना याद रखिएगा, आप एक चीज याद रखिएगा, मैंने अभी आपको इस वाले में नहीं बताई, हम यहाँ पे ना k is not equals to one है, हम वन से ज्यादा लेकर चल रहे हैं k को, क्योंकि देखो जब यहाँ पे k वन हो जाएगा तो n कितना हो जाएगा टू, हमें पता है फाइव ऑफ टू क्या आता है, वन आता है, तो हम उस केस को तो हमें लेना ही नहीं है, तो k वन के इक्वल तो नहीं होगा। सो मैंने यहाँ पे अब मैंने k क्या लिया है, इवन लिया है, तो दैट मीन्स k कोई टू के वन टाइप का होगा, बिल्कुल होगा। सो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, टू पावर टू इंटू में के वन लिख सकती हूँ। और मैंने अभी आपको एक, मैंने आपको फाई एन का फॉर्मूला लिखा था, फाई एन का फॉर्मूला क्या लिखा था, P into A minus one, Q into B minus one, R into C minus one, into में P minus one, Q minus one और आर माइनस वन, यही लिखा था मैंने। देखो ये कुछ इसी टाइप का नहीं बन रहा, ये कुछ इसी टाइप का नहीं बन रहा। देखो आपके मन में एक चीज आ सकती है कैसे बन रहा है, मान लो ये मैंने के वन मान लो ले लिया, मेरा के वन फोर हो गया, मान लो के वन क्या हो गया, फोर हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, टू पावर टू इंटू में फोर हो जाएगा। लेकिन अभी तो आपने कहा था कि ये पी और क्या हो, क्यू, क्यू हमेशा क्या होते हैं, एक प्राइम नंबर होते हैं। सो ये तो फोर तो प्राइम नंबर है नहीं, तो कैसे होगा। देखो अब इसको फिर से प्रोडक्ट ऑफ प्राइम में चेंज कर लो। आप इसको ऐसे नहीं लिख सकते टू इंटू टू, ये क्या हो जाएगा, बेसिक टू पावर फोर हो जाएगा, ये ये फिर इसी फॉर्म में ही आ जाएगा। सो आपका यहाँ पे क्या था टू इन, ये मैं आपको एक बताने के लिए सिर्फ बताया था, आपको समझ आ गया। देखो सो अब इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यार आप इसको ऐसे वाले में भी लिख सकते हैं, phi n is equals to n into one minus one by P, one minus one by Q into one minus one by R, या तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। सो एन क्या है, एन है two power two into K one into one minus one by two into one minus one by K one, यही होगा, यही होगा। देखो बिल्कुल। सो अब देखो ये क्या होगा, टू की power two into K one into one by two into K one minus one upon में के वन, यही होगा। यहां से के वन से के वन कैंसिल, इस टू से ये वाला two cancel, so two into K one minus one आ रहा है। अब देखो ये टू क्या है, इसके मल्टीपल में है, तो ये हमेशा क्या आएगा, एक इवन नंबर ही तो होगा। आप किसी भी नंबर को टू से मल्टीप्लाई कर दे, आंसर क्या आएगा, हमेशा इवन आएगा। सो दैट मीन्स के अगर इवन भी होगा तब भी आंसर क्या आएगा, इवन ही आएगा। सो दैट मीन्स रिजल्ट हमारा क्या हो गया, फाई एन हमेशा क्या आएगा, इवन आएगा, जब भी एन क्या हो, ग्रेटर देन टू हो, जब भी क्या हो, एन क्या हो, ग्रेटर देन टू हो। ये आपका ठीक है रिजल्ट था, ये one of the most important result है। अब कल हम एक रिजल्ट और करेंगे, वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, हम कल एक रिजल्ट और करेंगे और कल हम इस टॉपिक को खत्म करेंगे। परसों हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Thank you.